Hi there beautiful people, assalamualaikum, welcome back to Merab's world. तो कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब भी बिल्कुल ठीक ठाक हों, खैरियत से हों, खुश हों। तो ये व्लॉग जो है है थर्सडे का व्लॉग और आज है फ्राइडे जब मैं अपलोड कर रही हूँ ये वीडियो। तो आ, ये kind of a routine vlog है और इसमें आप मेरी रूटीन देखने वाले हैं, लेकिन मैं जो डिस्कस करने वाली हूँ वो कुछ और टॉपिक है। थंबनेल पे आपने ऑलरेडी देख लिया होगा कि आज हम किस चीज़ को डिस्कस करने वाले हैं। तो जो मैंने आपको कहा था कि मैं एक पूरी डाइट सीरीज़ लेकर आऊँगी जिसमें आपको क्या खाना है, क्या करना है, किस तरीके से अपनी रूटीन को, lifestyle को चेंज करना है, वो डिस्कस करूँगी। तो ले जी आ गई मैं आपके साथ शेयर करने के लिए कि मैंने क्या आपके लिए जो है वो बहुत सारा कुछ सोच के रखा हुआ है और अपने ऊपर जो एक्सपीरियंस किया है वो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ और आप भी इंशाअल्लाह ताला उससे फ़ायदा उठाने वाली हैं। तो चलते हैं वीडियो की तरफ और बात करते हैं उन बेसिक स्टेप्स की जो पहले समझना इम्पॉर्टेंट है। हम डाइट सीरीज़ को भी स्टार्ट करेंगे, लेकिन उससे पहले जो चीज़ें समझना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आज वो चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो मेरी रूटीन को एंजॉय करते रहें देखते हुए और हम इसी वीडियो पे बात करते हैं सारे बेसिक्स पॉइंट्स की जो समझना और उस पर अमल करना ज़्यादा ज़रूरी है। चलें तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। So point number one which is really important, be active. Like you have to be active in any kind of a way. Like you have to be active in any kind of a way. It means कि आपको हर काम में active रहना है, आपको मतलब पूरे दिन आपको active रहना है, आपको फील कराना है ख़ुद को। देखिए सोचने पे डिपेंड होता है, अगर हम सोचेंगे कि हमें सुस्ती आ रही है तो वो आएगी, डेफिनेटली आएगी। अगर हम सोचेंगे कि नहीं we are active, we can do it, तो फिर हम active रहेंगे। तो इसलिए हमें active रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहला और जो मेन पॉइंट जो है ना वो है active रहना, ठीक है। चलें चलते हैं सेकंड पॉइंट की तरफ। सेकंड पॉइंट ये है कि हम अपनी सेकंड पॉइंट की तरफ जाने से पहले पहले मैं आपको ये बताती चलूँ कि हम पॉइंट जो सेकंड को लेंगे वो हम स्टार्ट करेंगे अपनी रूटीन को चेंज करने के लिए। लाइक आप सुबह से अपनी रूटीन को चेंज करेंगे। तो चलें अब हम रूटीन किस तरह से हमें चेंज करनी है तो वो हम डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम सुबह से लेके चलते हैं। लाइक आप सो रहे हैं, ठीक है, और फजर का टाइम हुआ है, आप उठें, नमाज़ पढ़ें, कुरान पढ़ें, जिसको हम इग्नोर कर देते हैं सबसे ज़्यादा वो ज़रूरी है पहले, ठीक है ना। तो आप पहले उठें, नमाज़ पढ़ें, कुरान पढ़ें। और विंटर्स हैं आजकल जो है नमाज़ जो है वो हो जाती है पाँच बजे, राइट। तो पाँच बजे तक नमाज़ अज़ानें शुरू हो जाती हैं। लाइक आप नमाज़ पढ़ें, कुरान पढ़ें, ठीक है ना। फिर उसके बाद इसमें आपको लग जाएगा लाइक हाफ एन आवर ना। तो जब आपने ये सब कर लिया उसके बाद तो लाइक पौने छः पौने छः हो गए या फिर साढ़े पाँच हो गए, ठीक है ना। तो फिर आपने क्या किया, अगर आपको दिल चाहेगा कि नहीं यार चलो लेट जाते हैं, सो जाते हैं, ठीक है ना, लेकिन no no you have you don't have to do it, आप ऐसा नहीं करेंगे, ठीक है ना। तो आपने क्या करना है कि अगर आपको एक्स वाई जेड जो भी काम हो अगर घर में, तो देखें फैलावा तो होता ही रहता है हमारे कमरे में, ये एक नॉर्मल सी बात है, तो आप उस चीज़ में लग जाएं या कुछ और चीज़ में लग जाएं, कुछ भी कर लें, ठीक है ना। और नीम गर्म पानी जो है वो पी लीजिए। नीम गर्म पानी अगर आपसे नहीं पिया जाता, जस्ट लाइक मी, मुझसे नहीं पिया जाता ना हार नीम गर्म पानी, तो मैं नहीं पीती हूँ, ठीक है। अगर आपसे पिया जाता है तो वेल एंड गुड, ज़रूर पिएँ एक गिलास नीम गर्म पानी। उस वक्त आराम से चिल करें, बैठें और पिएँ पानी को, ठीक है। उसके बाद आप आलमंड्स ले लें, लाइक बादाम, आलमंड्स जो होते हैं बादाम, उनको ले लीजिए फोर टू फाइव, ठीक है। और फोर टू फाइव ले लें या फिर फाइव टू सिक्स ले लें, ठीक है ना। या फिर आपके पास कोई फ्रूट रखा हुआ हो, एप्पल है तो वो ले लें, ठीक है। अब जब आपने कोई फ्रूट ले लिया, उसके twenty to twenty five minutes बाद आपने क्या करनी है, एक्सरसाइज स्टार्ट कर देनी है, ठीक है। इस टाइम पे जिनके बच्चे हैं वो भी सो रहे होते हैं, हस्बैंड भी सो रहे होते हैं, ठीक है ना, सारी फैमिली जो है वो सो रही होती है तकरीबन। और इस टाइम पे आपके पास फुल मौका होता है कि आप अपने लिए कुछ कर सकें, ठीक है। फिर वो घर के काम स्टार्ट हो जाते हैं, बच्चे रोते हैं, बच्चे तंग करते हैं, तो आप नहीं कर पाती हैं। तो this is the ideal time to do exercise. अच्छा, एक्सरसाइज से जो लोग भागते हैं कि नहीं यार इससे तो बॉडी में पेन हो जाता है, इससे तो हमें ये हो जाता है या वो हो जाता है, तो उनके लिए मैं बहुत ही बेहतरीन किस्म की एक्सरसाइज आपको बताने वाली हूँ इसी वीडियो में। तो इसलिए आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, पूरा देखना है, किसी भी पॉइंट पे मैं आपको वो बात बता दूँगी, ठीक है। तो एक्सरसाइज की आपने, एक्सरसाइज तकरीबन आप एक घंटा तो लाजमी करें। अच्छा, एक घंटा लग रहा होगा, ओ my God बहुत ज़्यादा है एक घंटा तो, लेकिन एक घंटा एक्सरसाइज आप जो मैं बताऊंगी वो आप करेंगे ना तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि एक घंटा कैसे आपका गुजर गया, ठीक है। अब आपने एक्सरसाइज कर ली, ठीक है, अब आपके दिन के काम स्टार्ट हो जाएंगे, लेकिन दिन निकल जाएगा और फिर आपके हस्बैंड को स्कूल जाना है, बच्चे अगर आपके हैं तो वो स्कूल जा रहे हैं, ठीक है ना। आप उनकी फिर जो भी रूटीन है आपकी सुबह की आप वो करें, ठीक है। फिर आपको भी जब आपने बच्चों को भेज दिया या फिर बच्चे हैं और अभी छोटे हैं या व्हाटएवर जो भी आपका काम है आपने किया, ठीक है। उसके बाद फिर आप अपने लिए ब्रेकफास्ट बनाएं हेल्दी सा अच्छा सा, और उसको बैठ के एंजॉय करें, ठीक है। तो आपने ब्रेकफास्ट करना है। ब्रेकफास्ट में क्या ऑप्शंस हैं, क्या लेना है, वो भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी कि आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। मैं आपको इवन रेसिपीज़ भी बताऊंगी, लेकिन इस वीडियो में नहीं, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा लेंदी हो जाएगी, ऑलरेडी हो चुकी है, लेकिन हम इसको और मज़ीद लेंदी नहीं कर सकते <laughs> वरना आप लोग भी बोर हो जाएंगे। चलें जी, तो फिर आपने ब्रेकफास्ट किया। ब्रेकफास्ट करने के बाद अब आपके घर में बहुत सारे काम हैं, लाइक आपको लंच बनाना है, और आपको सफाई करनी है और बहुत ही ज़्यादा छोटे मोटे भी बहुत सारे काम होते हैं, लाइक रोज़ जो आप कपड़े धोते हैं वो है X Y Z and blah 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 whatever. तो फिर आपने क्या करना है कि उन कामों को पहले वाइंड अप कर लेना है ब्रेकफास्ट के बाद, ठीक है। अब देखिए जो ब्रेकफास्ट आपने किया ना वो आपका घर के कामों में और active रहने की वजह से आपका डाइजेस्ट हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया। अब बारी आ जाती है ज़ोहर की। आपने ज़ोहर की नमाज़ पढ़नी है, ठीक है, ज़रूर पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, और पढ़नी भी है और पढ़नी भी चाहिए, डेफिनेटली we are Muslim. तो आपने नमाज़ पढ़ी और <laughs> नमाज़ में जो है वो ये भी दुआ की साथ साथ कि अल्लाह ताला हमें जो है इस्तिकामत दे <laughs> जो हम आ, ये कर रहे हैं अपने लिए, अपना ख़याल रखने के लिए, क्योंकि हम दुनिया के काम में अपनी जो दुनिया मतलब आख़िरत है उसको और अपना जो ख़याल होता है ना जो हमें रखना चाहिए वो हम भूल जाते हैं। तो अल्लाह ताला हमें इसमें इस्तिकामत दे, दुआ करें अपने लिए और मेरे लिए भी। और फिर ज़ोहर की नमाज़ से जब आप फ़ारिग हो जाएँ <clears throat> sorry, तो फिर आपने क्या करना है कि आ, मतलब आ, फिर जो है आप अपने लिए खाना खा खाना लें, ठीक है, लंच लें, लंच करें। लंच के भी ऑप्शंस मैं आपको बताऊंगी और ऐसे इजी जो आपको अलग से नहीं बनाना पड़ेगा, जो आप घर में बनाएंगी वही खाएंगी, ठीक है। तो फिर आपने क्या किया कि लंच किया। लंच करने के बाद अब जो है आप like fifteen minutes to twenty minutes आप वॉक कर लें। लाइक अगर आपका कमरा बड़ा है तो कमरे में वॉक कर लें, कमरा नहीं बड़ा तो आप थोड़ा सा कहीं आपके सहन बना होगा उसमें वॉक कर लें, मतलब मतलब स्टेप्स ले लें थोड़े से ना। तो आपने स्टेप्स लिए थोड़े से, ठीक है। उसके बाद देखें आप सुबह से उठी हुई हैं, अब तो टाइम आता है कि यार बहुत थक गए हैं अब हम, लाइक थोड़ा तो आराम होना चाहिए, राइट। तो फिर आपने क्या करना है कि जब आपने थोड़ी सी वॉक कर ली उसके बाद आप थोड़ी देर सो जाएं, ठीक है। अब आप थोड़ी देर आराम करें, नैप लें, लाइक वन आवर ले लें, ठीक है ना। उसके बाद असर का टाइम भी आजकल बहुत जल्दी हो जाता है, तो आप उठें, असर की नमाज़ पढ़ें। उसके बाद मगरिब का भी बहुत जल्दी टाइम हो जाता है, <laughs> मगरिब की नमाज़ पढ़ें, ठीक है। फिर उसके बाद जो है अपना फिर वही एक एक्स वाई ज़ेड जो भी आपको काम हो, सबके अपने अपने काम होते हैं, क्या काम है I don't know, लेकिन बहुत से काम होते हैं हम लोगों को ना, तो वो सब करें। उसके बाद फिर एक डिनर की रूटीन शुरू हो जाती है कि आपको डिनर भी बनाना है, ठीक है। तो फिर आप डिनर बनाएं, फिर डिनर करें। डिनर के भी ऑप्शंस मैं आपको बताऊंगी डिफरेंट डिफरेंट, ठीक है, तो वो आप करें, ठीक है। उसके बाद आप जो है डिनर के बाद आप ले लें, डिनर के यानी हाफ आवर बाद आप ले लें green tea. Green tea की रेसिपी मैंने लास्ट वीडियो में शेयर की है, मेरी जो लास्ट वीडियोस हैं उनमें से आप देख सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगी। तो वो ग्रीन टी जो है आप ले लें, ठीक है। ग्रीन टी लेते हुए आप उसी टाइम पे वॉक कर लें तो ज़्यादा ठीक है कि आप बैठेंगे ग्रीन टी पियेंगे, उसके बाद फिर आप वॉक भी करेंगे, तो ये आपको थोड़ा सा लंबा चौड़ा सिस्टम लगेगा। तो आप ऐसा करें कि ग्रीन टी लें और साथ साथ वॉक भी करते रहें और ग्रीन टी को भी ले लीजिए।
अच्छा जी, तो फिर आपने जो है क्या करना है कि ग्रीन टी ले ली और फिर उसके बाद आप एक्स वाई ज़ेड जो भी काम हो, इशा की नमाज़ पढ़ें, जो भी काम हो चल पल कराएँ और फिर सो जाएँ, ठीक है। जल्दी सोएँ क्योंकि हम जब जल्दी उठें तो डेफ़िनेटली जल्दी सोएंगे, ठीक है ना। और स्लीप भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, sleeping is really important for your health, for your weight loss as well. Yes, weight loss के लिए भी बहुत ज़रूरी है नींद पूरी करना। अगर आपको डिप्रेशन होगा और आ, मतलब किसी भी किस्म का डिप्रेशन, स्ट्रेस, व्हाटएवर, उससे भी वेट बढ़ता है, ठीक है ना। तो आप नींद को अच्छे से अच्छा पूरा करें, जल्दी सोएं, क्योंकि अब आपने रूटीन को चेंज करना है। क्योंकि हम जब सुबह से उठते हैं ना तो फिर हमारे दस काम भी हो जाते हैं, तो हमारे पास पूरा दिन पड़ा होता है और हम और भी कुछ करने का सोच सकते हैं। लेकिन अगर हम देर में उठेंगे तो हमारे दस काम क्या, अपने ही काम पूरे नहीं हो पाएंगे। तो इस तरीके से मैं आपको सुबह की रूटीन से क्यों स्टार्ट करके बता रही हूँ, इसीलिए कि जब तक हम अपनी रूटीन सही नहीं करेंगे हम कुछ सोच ही नहीं सकेंगे, क्योंकि हमारे पास कोई टाइम ही नहीं होगा अपने लिए सोचने का। तो वो चीज़ इंपॉर्टेंट है कि आप सुबह से उठें और अपने लिए टाइम निकालें और अपने लिए कुछ सोचें। तो अब बात करते हैं हम इम्पॉर्टेंट टिप्स की ना। तो इम्पॉर्टेंट टिप्स एंड ट्रिक्स वो हैं जो मैंने फ़ॉलो करी हैं और यकीन करें यकीन करें इतना ज़बरदस्त इफ़ेक्टिव रिज़ल्ट मैंने इन चीज़ों का देखा है। ये छोटे छोटे पॉइंट्स जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव हैं। अगर आप इसको सोचेंगे और इस पर अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह आप भी इससे फ़ायदा उठा सकती हैं, ठीक है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट बात इसमें आ जाती है पानी, ठीक है। आपको पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना है, ज़्यादा से ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा, यानी आपको अपने पेट में जो है ना वो टंकी बना लेनी है, ठीक है। और फिर क्या करना है, उसमें पानी भरते चले जाना है, ठीक है। <laughs> अब आपने क्या करना है कि पानी लेना है और पानी को पीते चले जाना है, पीते चले जाना है, पीते चले भाई आपको जो है हर आधे घंटे के बाद जो है ना पानी पीना है, ठीक है। अगर आपसे पिया जाए पिए, नहीं पिया जाए तो भी पिए, लाइक आपको पानी पीते रहना है। उससे क्या होगा, आपको बेवक्त भूख नहीं लगेगी, बेवक्त क्रेविंग नहीं होगी, ठीक है ना। आप यानी कि मतलब याद रखें कि हाँ मुझे पानी पीना है, ठीक है। थोड़ी देर हुई फिर पानी पी लें, थोड़ी देर हुई फिर पानी पी लें। पानी पीना इतना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, आपकी स्किन भी हाइड्रेट रहेगी, आपको कितने फ़ायदे होंगे यार, मैं बता नहीं सकती कितने फ़ायदे होंगे आपको पानी पीने से। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, आपको भूख नहीं लगेगी बेवक्त। जो हमें पहले से जो हमें जो अब हम lifestyle चेंज कर रहे हैं, यानी उससे पहले जब हमें आदत थी कि कुछ भी उठा के खा लिया, कुछ सामने आया तो खा लिया, वो चीज़ नहीं होगी। और आप सोचेंगे पानी से वो चीज़ नहीं होगी, ऐसा कैसे हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। वो ऐसे हो सकता है कि जब हमारा पेट फुल होगा तो हमें किसी और चीज़ की क्रेविंग नहीं होगी। और सारी बात जो होती है ना वो माइंड की होती है। अगर हम मोटिवेट रहते हैं ना कि हाँ हमें ये चीज़ करनी है, तो फिर हम किसी चीज़ पे इम्प्लीमेंट कर भी सकते हैं। लेकिन अगर हमारा दिमाग ही जो है वो वहाँ पर नहीं है और हम सोचेंगे नहीं मेरे से नहीं होगा ये, तो फिर हम डेफिनेटली नहीं कर सकते। तो सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि माइंड को पहले बिल्कुल तैयार करना है हर चीज़ के लिए कि आपको हर चीज़ को टाइम देना है और हर चीज़ की आदत जो है वो एकदम से नहीं होती, आपको अपने आप को टाइम देना है। जितना टाइम आपने वेट गेन करने में लगाया, आप थोड़ा सा टाइम अपनी बॉडी को दें कि वो आहिस्ता आहिस्ता ही कम करेगा ना वेट, ऐसा तो नहीं है कि जादू हो जाएगा, राइट। तो फिर आप इस चीज़ पे ज़रूर फोकस करें कि टाइम दें, अपने आप को टाइम दें। बेशक आपसे बहुत आराम आराम से ये सब चीज़ें फ़ॉलो हो सकेंगी। हम सब इंसान एक जैसे हैं, आप भी मैं भी, हमसे जो है ऐसी चीज़ें बहुत देर में हम फॉलो कर सकते हैं। लाइक हम अपने lifestyle को बहुत आराम आराम से चेंज करेंगे ना, तो इंशाअल्लाह हम अपने आप को चेंज कर सकते हैं डेफिनेटली। बस ये है कि टाइम दें, फ़ौरन से डीमोटिवेट हो जाना ये अच्छी बात नहीं है, ठीक है। तो आ, क्या होता है कि कि जब हम वो वाली डाइट करते हैं, लाइक कीटो डाइट है, इंटरमिटेंट फास्टिंग है और पता नहीं कौन कौन सी डाइट्स हैं, अगर हम उनको फॉलो करते हैं तो हम कब तक करेंगे, लाइक कब तक? यानी कि आप भी वही हैं आम इंसान और मैं भी वही हूँ आम इंसान, तो हम इतने टाइम तक किसी भी डाइट को, स्पेशल डाइट को फॉलो नहीं कर सकते, हम नहीं कर सकते यार। हम जो है यानी अगर आपको कोई कहे कि चावल छोड़ दो, ठीक है ना, तीन महीने आपका वेट कम हो जाएगा, डेफिनेटली हो जाएगा, बिल्कुल होगा, क्यों नहीं होगा। कोई भी आप अपने ऊपर मेहनत करेंगे तो आपको अल्लाह ताला जो है वो उसका रिज़ल्ट ज़रूर देगा। लेकिन क्या होगा उससे कि आप तीन महीने छोड़ देंगे, चार महीने छोड़ देंगे, लेकिन आप लाइफ टाइम उसको नहीं छोड़ सकते। जो चीज़ आपकी फेवरेट हो, चावल हो या मिठाई हो या कोई भी चीज़ हो एक्स वाई जेड, तो वो आप नहीं छोड़ सकते, तो कैसे होगा? तो क्यों ना हम पोर्शन कंट्रोल करके अपनी lifestyle को चेंज करें और उसको परमानेंट बनाएं। लाइक जो हमने वेट कम करें वो परमानेंट रहे। क्यों करें हम अपने साथ ऐसा जुल्म कि हम इतनी मेहनत करें, कीटो करें और इंटरमिटेंट फास्टिंग करें और उसके बाद फिर हम तंग आ जाएं, उकता जाएं और फिर फिर से वही रूटीन फॉलो करें, वही खाएं पिएं, तो फिर पता है क्या होता है? फिर ये होता है कि जितनी जल्द जितनी आ, मतलब वेट आपने कम किया होता है इतनी मेहनत से, फिर उतनी ही जल्दी आपका वेट और डबल बढ़ जाता है। फिर आप किसको ब्लेम करते हैं कि जो मैं एक्सरसाइजेस कर रही थी ना वो जो है सही नहीं थी, आ, उसकी वजह से ये हुआ है कि जब मैंने उसको छोड़ा है ना तो फिर मैं मेरा जो बॉडी है वो इस टाइप की हो गई है, बहुत ज़्यादा ही मैंने वेट गेन कर लिया। ऐसा कुछ भी नहीं है, ये एक मिथ है जो फैली हुई है और ये मिसकॉन्सेप्ट है, ऐसा बिल्कुल ना सोचें, सोचना छोड़ दें, ऐसा ऐसा कुछ भी नहीं है। हमारे ऊपर जो है सब कुछ है, हम क्या कर रहे हैं, हम अपनी मिस्टेक्स ढूंढें ना, हम चीज़ों को ब्लेम ना करें, ठीक है। तो आ, मतलब अपनी पोर्शन कंट्रोल डाइट करें ताकि हम उसको लाइफ टाइम ले चल ले जा सकें। मीठा पसंद है तो मीठा भी खाएं, लेकिन एक लिमिट में खाएं, किस तरीके से खाएं वो भी एक डिस्कशन होगी लंबी चौड़ी, तो फिर हम वो भी डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह।
तो फिर पानी की तो आपने पॉइंट सुन लिया और पानी जो है अब पानी से रिलेटेड एक सेकंड पॉइंट है वो ये है कि पानी आपको पीना है खाने से पहले। ये भी बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव टिप है। खाना आप खाने बैठे पानी पी लें, दो गिलास पानी पिया जाए तो बेस्ट है, नहीं पिया जाना तो एक गिलास तो लाजमी पिएँ, ठीक है ना। और ये सुन्नत भी है, ठीक है। आजकल के रिसर्चेस पे हम फोकस करते हैं, लेकिन अगर हम देखें तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही सुन्नतें हैं, अगर हम उस पर पहले से ही अमल करें तो हमारा वेट जो है वो गेन ही ना हो, लेकिन जो है आ, हम फोकस नहीं करते ना। तो बहुत ही अच्छी सुन्नत है आप वसल्लम की और बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है कि भाई हम खाने से पहले पानी पी लें और खाने के बीच में थोड़ा सा पानी पी लें और खाने के एंड में पानी ना पिएं, क्योंकि सुन्नत है कि खाने से पहले पानी पीना शफ़ा है, बीच में पानी पीना जो है वो दवा है और एंड में पानी पीना जो है वो वबा है। तो वबा जो है वो नुकसानदा है, ठीक है, वो हमारे बेली फैट को और इंक्रीज़ कर देता है, ठीक है, क्योंकि जब हम इतना सारा जब खाना खाया हुआ होता है उसके ऊपर जब इतना सारा पानी पी लेते हैं तो फिर वो हैवी हो जाता है पेट ना। ये मैंने बहुत मुश्किल से अपने ऊपर जो है काबू किया, यानी अपनी आदत बनाई कि खाने के बाद जो है ना वो मुझे पानी नहीं पीना है। बहुत ज़्यादा मेरा दिल चाहता था कि नहीं यार बस पीना है पानी, क्योंकि शुरू से इंसान की जो बैड हैबिट्स होती हैं वो एकदम तो चेंज नहीं हो सकती ना। तो मैंने भी बहुत कोशिश करी और अल्हम्दुलिल्लाह मैं आज जो है खाने के बाद एक सिप भी पानी नहीं पीती हूँ, हाफ़ एन आवर वेट करती हूँ और अगर थोड़ा सा उससे भी ज़्यादा देर हो जाए तो कोई बात नहीं, लेकिन ये कि आधा घंटा ज़रूर इंतज़ार करती हूँ, उसके बाद फिर पानी पीती हूँ। और मैंने इसके रिज़ल्ट्स भी देखे हैं अपने ऊपर, ठीक है। तो ये सब करने से पहले एक्सरसाइज, पोर्शन कंट्रोल डाइट, आप अपनी बॉडी को इंचेस में मेजर कर लें और फिर एक डायरी में लिख लें और फिर अपने ऊपर ध्यान देना शुरू करें। तो आप मिल लें जुनैर से भी, ये है मेरा बेटा जुनैर और <laughs> इसको मैं उठा रही थी ट्यूशन जाने के लिए, इसकी तबीयत भी ठीक नहीं थी, बुखार हो रहा था, तो मिल लीजिए आप इससे भी, ठीक है। तो अब जो है ये carbs and proteins and calorie deficit और बहुत सारी चीज़ें हैं, इन सब के बारे में हम भी बात करेंगे आ, अगली वीडियो में। तो तो मैं आपको अब लास्ट में बता देती हूँ एक्सरसाइजेज़ का, जिनका मैं आपको बता रही थी कि जो एक्सरसाइजेज़ आप करेंगे बहुत ही ईज़िली, जो मैं करती हूँ और जिसको करते हुए मैंने अपने वेट को कम किया है। आ, मैं जिम भी गई थी, जिम भी ज्वाइन किया था मैंने टू मंथ्स, वहाँ पे भी जो है लगाया है, लेकिन जो मुझे इफ़ेक्टिव और मूड अच्छा करके जो एक्सरसाइज में मज़ा आता है वो वाली मैं आपको बता रही हूँ कि इतनी ज़्यादा इफ़ेक्टिव हैं कि बस बात ही छोड़ देना। तो आपने वो एक्सरसाइज करनी है। ये इंडिया की जो है वो ट्रेनर हैं और इनका भी चैनल है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूँगी, लेकिन मैं उन वीडियोस का जो दो वीडियोस मैं जो फॉलो करती हूँ।
उनका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूँगी, आप उनके चैनल का भी विज़िट कर लीजिएगा। लेकिन जिन वीडियोस का लिंक मैं आपको दूँगी वो दो वीडियोस हैं जो मैं करती हूँ। उनकी बिगनर्स वॉक है, पहले वो करती हूँ, उसके बाद फ्लैट बैली एक्सरसाइजेज़ हैं वो करती हूँ, उसके बाद तो उन दोनों का लिंक दे दूँगी मैं। तो थर्टी थर्टी मिनट्स की हैं, यानी थर्टी मिनट्स की एक वीडियो, थर्टी मिनट्स की सेकंड वीडियो है, तो वो दोनों यानी कि मिक्स करके वन आवर हो जाता है। तो एक घंटा मैं कंप्लीट उनकी एक्सरसाइज को फॉलो करती हूँ। आप भी वो ज़रूर करें, ज़रूर विज़िट करें, डेफिनेटली रिकमेंडेड है और आप भी अच्छे अच्छे रिजल्ट्स देखेंगे अपने अंदर। तो बस अपन आज की वीडियो में इतना ही। बहुत सारा बोल लिया और आपने बहुत सारा सुन लिया, सुनने के लिए बहुत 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 सारा थैंक यू. दुआओं में याद रखिएगा और अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और कमेंट भी करें और जो है नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दें और मेरे Instagram पे भी आप फॉलो कर लें मुझे, मैं लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। टिल then अल्लाह हाफ़िज़।